नमस्यकार और आजम कड़े हैं लिबनीज स्पोर्ट्सकार के सामने जिसका नाम है डबल्यू मोटर्स लाइकन हाइपर स्पोर्ट 2013 में लॉंच हुई थी और ये फर्स जेनरेशन का प्रोटोटाइप वेरियंट आप देख रहे हैं सिर्फ पेटरोल में एक ही मॉडल आता था जिसकी कीमत थी 24 क्रोड रुपीस 2017 से डिसकंटिन्यू कर दिया है डबल्यू मोटरस ने लाइकन को और फिनेईर सूपर स्पोर्ट ने इसको रिप्लेस किया है अपने समय में दुनिया की तीसरी सबसे महंगी प्रोडक्शन कार थी लाइकन एंथनी जैनरेली ने डिजाइन की है लाइकन सिर्फ लिमिटेड साथ यूनिट सी बनाई थी डबल्यू मोटरस ने लाइकन की 2020 या 2021 तक आ सकती है डबल्यू मोटरस इंडिया में जिसके लिए डिलर से कॉन्टेक्ट भी शुरू हो गया है UAE के दुबई शहर में असेमली होती है लाइकन की फ्रंट सेंसर्स है डबल्यू मोटरस का लोगो लाइकन पहली कार है जिसकी हेडलाइट में जोलरी है जिसमें टाइटेनियम LED ब्लेड्स हैं 440 डाइमेंड्स के साथ डाइमेंड्स की जगे रूबीज, येलो डाइमेंड्स और सफायर्स भी कस्टमर्स ने लगवाए थे हेला की प्रोजेक्टर हेडलाइट है रेन सेंसिंग वाइपर्स है एरो डाइमिक डिजाइन है रूफ का एलेक्टरिक आउटसाइड मिरर्स हैं टर्न इंडिकेटर के साथ यहाँ पर भी डब्ल्यू मोटर्स का लोगो है एर इंटेक्स के लिए कूपे बॉडी स्टाइल है लाइकन की 4.4 मिटर लेंथ है 1.1 मिटर हाइट है और 1400 केजी कर्ब वेट है रिएर मिड एंजन, रिएर वील डराइव है लाइकन आगे 90 इंच के फोर्ज अलिमुनियम वील्स मिलेंगे और पीछे 20 इंच के वील्स मिलेंगे आगे और पीछे séramic composite डिस्क ब्रेक्स पी मिलेंगे डिस्क ब्रेक्स पे भी कई कलर्स के आप्षिन्स मिलते थे काफी पावरफुल और यूनीक डब्यू मोटर्स स्टाइलिंग है लाइकन हाइपर स्पोर्ट की लेबनीज और इटैलियन इंजिनियर्स ने मिलकर बनाया है लाइकन को पूरी हैंड क्राफ्टेड कार्बन फाइबर कंपोसेट बॉड़ी है फुली कैटलाइजड स्टेनलेस स्टील एक्जॉस सिस्टम है एक्टेव बाइपास वाल्स के साथ रियर पार्किंग सेंसर्स भी मिलेंगे और यह रिफ्लेक्टर्स हैं और यह स्टॉप लैंप डब्यू मोटर्स का लोगो डब्यू मोटर्स की बैजिंग एलेडी टेल लाइट लाइकन का लोगो और यहां पे डब्यू मोटर्स लाइकन हाइपर स्पोर्ट की सिगनेचर मैटल प्लेट है लाइकन का कनवर्टेबल रोडस्टर मॉडल भी लॉंच कर सकती है डव्यू मोटरस फ्यूचर में आगे मैक पर्सन स्ट्ट सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे होरिजॉन्टल कॉईल ओवर शॉक एब्सॉर्बर्स के साथ मल्टी लिंक सस्पेंशन मिलेंगे आगे पीछे एंटी रोल बार्स भी मिलेंगे लिमिटेट स्लिप डिफ्रेंशल है जो कार के पीछे ट्रांसवर्सली माउंटेड है यूरोपियन आटो मैनुफेक्चरेर्स, केरोजेरिया व्यॉटी, मैगना स्टायर, रफ आटो मोबील और स्टूडियो टोरिनो का इन्वॉल्मेंट रहा है डवल्यू मोटर्स कंपनी के डेवलप्मेंट में डव्यू मोटर्स में डव्यू का फूर्फ़र्म है वूल्फ इस हाइपरकार कंपनी को रैल्फ और डेबास ने 2012 में लेबनन में शुरू किया था और आज कंपनी का हेड़कॉर्टर दुबई में है सेफटी के अंदर डुवल स्टेज फ्रन्ट एर बैग्स, साइड एर बैग्स, बॉश ABS 8.0, EBD, एंटी स्लिप रेगुलेशन, ट्रैक्शन कंट्रोल, इमोबिलाइजर, सेंटर लॉकिंग, ट्रैकिंग डिवाइस और अलारम मिलेगा वॉल्यूमेटरिक और टिल्ट सेंसर के साथ, डव्यू मोटर्स की पहली स्पोर्ट्स कार है लाइकन, डव्यू मोटर्स कंपनी के वूल्फ पैक कैटेगरी के अंदर आती है लाइकन हाइपर स्पोर्ट और नई फिनेईर सूपर स्पोर्ट, डव्यू मोटर्स का एक स्पे जैसे concept भी बनाए गए है Signature W Motors का design है सिर्फ साथ model सी भी के हैं Lycan Hyper Sport के दुनिया में और काफी limited edition hyper car है Lycan Hyper Sport इस बटन को टच करते ही door open होगा W Motors का patented reverse dihedral door system है जो काफी unique है बटन को टच करते ही glass down होगा और door open होगा stylish dihedral reverse door system door पे नीचे speaker है उपर भी speaker दिये गया है carbon fiber finish है Lycan की bedging है और ये है Alcantara upholstery leather upholstery का भी option था seats पे gold stitching का भी option मिलता था custom W motor seats हैं ये roof पे glass दिये गया है carbon fiber center console फिनिश है और असे दिता है dashboard और ये front bonnet और rear compartment open करने के लिए buttons हैं बटन से हैं stylish pedals light के controls हैं carbon fiber AC vents है manual hand break leather finish है बीच में lycan के logo की stitching है और यहां उपर भी थोड़ी space दी गई है arm rest के अंदर भी काफी space है और ये है six speed sequential manual transmission Porsche का seven speed dual clutch PD के automatic transmission का भी option आता था काफी stylish transmission है engine start stop बटन door lock and lock कनने का बटन traction control के बटन्स हैं और ये है automatic temperature control AC suspension settings के बटन है और ये है holographic display carbon fiber finish है lycan की bedging है glow box में भी काफी space है lights दी गई है और ये है काफी unique holographic display system ये prototype test model है इसलिए इसका display थोड़ा सा tricky है और ये है Alcantara और carbon fiber finish में three spoke steering wheel light के controls है ये wiper के controls है और ये cruise control और ये fully digital instrument cluster ये दिखाएगा power torque speed, rpm, gear shift indicator fuel level, trip meter जी फोर्स और टर्बो प्रेशर तो ये 9 इंच का mid-air holographic display system interactive motion features के साथ support करेगा bluetooth, satellite navigation 3D internet router media और integrated hard drive ये ऐसे दो finger से use होता है production models का holographic display और काफी easy है use करना ये mid-air display system है interactive motion features के साथ और ये काफी attractive instrument cluster ये trip meter, rodometer, g-force, rpm, turbo pressure ये torque दिखाएगा आईए फ्रंट का bonnet खोलते हैं और देखते हैं compartment area fully carbon fiber finish है और यहाँ battery है, side में थोड़ी space दी गई है पीछे का compartment open नहीं हो सकता है अभी इसमें प्रसा jammed है वो लाइकन हाइपर स्पोर्ट में है 3700cc flat 6 cylinder rough automobile का twin turbo charge boxer type petrol engine independent intercooler के साथ 780 horsepower है, 960 Nm torque है 0-100 की speed पगड़ेगी 2.9 seconds में 0-200 की speed पगड़ेगी 9.6 seconds में और 395 km per hour के top speed है और 7 का average मिलेगा क्पड़ेगी 9 लुबादी 9 का लाइब़ेट 9 लुबेगी 9 लाइब़ेगी 9 का लाइब नहीं 0 तो यह थी 3700 cc एंजन के साउंड 780 होस्पावर है और यह है 2017 में लॉंच होई फिनीर सूपर स्पोर्ट का कॉंसेप्ट मॉडल इसकी प्राइज है 13 करोड रुपीज नॉर्स माइथलोजी की एक खतरनाक वूल्फ फिनीर से लिया गया है इस कार का नाम फिनीर की 110 यूनिट्स बनाएगी डव्ल्यू मोटर्स 4.6 मिटर लेंथ है 1.1 मिटर हाइट है और 1350 केजी कर्ब वेट है फिनीर सूपर स्पोर्ट का और यह डव्ल्यू मोटर्स का लोगो फिनीर में है 3800 cc फ्लैट 6 सिलेंडर रफ आटो मोबील का ट्विन टर्बो चार्ज पैट्रोल एंजिन इंडिपेंडन्ट इंटर कूलर्स के साथ 800 होर्स पावर है 980 अनम टॉर्क है और 400 किलोमेटर पर आर की टॉस स्पीड है और 7 का एवरेज मिलेगा पॉर्शे का 7 स्पीड डूवल क्लच PD के आटोमेटिक ट्रांसमिशन यूज करती है फिनीर लिमिटेट सिलिप डिफरेंशिल के साथ लाइकन का लेटेस जनरेशन मॉडल है फिनीर और यह रेड कलर की प्लेट है फिनीर का लोगो UAE का फ्लैग है यहां पर फिनीर में भी आगे 19 इंच और पीछे 20 इंच के फोर्ज अलिमूनियम वील्स मिलेंगे और यह है वो लाइकन हाइपर स्पोर्ट का मॉडल जो फास्ट अन फ्यूरियस 7 में यूज किया गया था फिल्म में विन डीजल के करेक्टर डॉमिनिक टॉरेटो ने एतियार टावर से जम्प कराई थी लाइकन को और उस सीन में पॉल वाकर एके ब्राइन ओ कॉनर पैसेंजर सीट में थे फास्ट अन फ्यूरियस फ्रेंचाइज के सबसे पाउरफुल सीन्स में से एक था लाइकन का वो बिल्डिंग जम्प सीन तो कैसी लगी आपको लाइकन हाइपर स्पॉट हमें कमेंट्स में बताईए थैंक यू कर दो के बिल्डिंग सीनित